सोमवार को अमन सभागृह में मंत्री सुनील केदार ने आढ़ावा सभा ली, जिसमें सभी विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ सभी कर्मचारी उपस्थित थे। सभा में उप मुख्य कार्यपालन अधिकारी nagpur मौजूद थे। सभा शुरू होते ही लोगों ने अधिकारियों की पोल खोल दी। नगर पंचायत पारशिवनी में मुख्याधिकार प्रभागों में काम करने में आनाकानी करने का आरोप नागरिकों द्वारा लगाया गया। तभी मंत्री सुनील केदार ने मुख्याधिकारी को फटकार लगाते हुए शहर में जल्द से जल्द विकास कामों में गति लाने के आदेश दिए। वहीं उप भूमि अभिलेख कार्यालय के अधिकारी नलवाड़े के खिलाफ शिकायतों का पिटारा खुलते ही तभी मंत्री केदार का पारा चढ़ गया। नलवाड़े को जमकर फटकार लगाई गई। कामकाज में सुधार नहीं होने पर निलंबित करने के आदेश दिए गए। नलवाड़े द्वारा किसानों और यहाँ आने वाले लोगों की समस्या को सुलझाया नहीं जाता, वहीं लोगों को नलवाड़े द्वारा सताया जाता है। बहुत सी शिकायतें होते हुए भी नलवाड़े पर कार्रवाई नहीं की जाती, इसलिए आए दिन वाद विवाद होते रहते हैं। पुलिस में आम नागरिकों की शिकायत दर्ज कराने की धमकी नलवाड़े द्वारा दी जाती है, जिससे लोग भय और परेशान का सामना कर रहे हैं। इसी के मद्देनजर नलवाड़े को सुधार करने का आखिरी मौका दिया गया। आरोग्य विभाग, सिंचाई विभाग, महावितरण, महसूल विभाग, नगर पंचायत और अन्य विभागों के खिलाफ लोगों ने मंत्री महोदय से शिकायत की। अवैध व्यवसाय तथा रेती चोरी की वारदात में बड़े पैमाने पर बढ़ोतरी होने के बावजूद कार्रवाई नहीं होने से लोगों में नाराजगी दिखाई दी। वहीं महसूल विभाग के सामने दिन दहाड़े नदी से रेती चोरी की जा रही है, पर तहसीलदार द्वारा कार्रवाई नहीं करने से तहसीलदार के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग सभा में की गई। रेती चोरी की सूचना देने पर भी तहसीलदार वरुण कुमार सहारे सूचना को नजरअंदाज कर रेती चोरी को बढ़ावा दे रहे हैं, जिसमें आर्थिक लेन देन होने का भी आरोप लगाया जा रहा है। धड़ल्ले से शहर में चोरी की रेती बेची जा रही है, फिर भी तहसीलदार कार्रवाई करने की बजाय रेत चोरों को सहयोग कराने का भी आरोप सभा में लोगों द्वारा लगाया गया। इस सभा में आज लोगों ने जमकर मंत्री के सामने शिकायत रखी। आने वाले दिनों में इन समस्याओं को कितनी हद तक सुलझाया जाएगा, यह देखना बाकी है। सुबह से ही अमन सभागृह भारी भीड़ जुटने से सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ गई। इस आढ़ावा सभा में आमदार आशीष जायसवाल, जिला परिषद अध्यक्ष रश्मि बर्वे, मुख्य कार्यपालन अधिकारी जिला परिषद nagpur, नगराध्यक्ष प्रतिभा कुंभलकर, पूर्व मंत्री राजेंद्र मुळक, चंद्रपाल चौकसे, पंचायत समिति सभापति मीना कावड़े, उप विभागीय अधिकारी रामटेक, तहसीलदार वरुण कुमार सहारे व अन्य अधिकारी मौजूद थे। शहर की प्रथम महिला नागरिक नगराध्यक्ष को सभा मंच पर सबसे आखिर में बिठाया गया, उनका अपमान किया गया। इस प्रकार की घटना आज ही आम सभा में दिखाई दी। संवैधानिक पद पर विराजमान होते हुए भी शहर के प्रथम नागरिक होते हुए नगराध्यक्ष को सबसे पीछे बिठाया गया था। प्रोटोकॉल का पालन करना जरूरी होते हुए उन्हें पहली पंक्ति में बिठाना जरूरी था।
मंत्री महोदय के आजू बाजू आम कार्यकर्ता विराजमान होने से नगराध्यक्ष होते हुए उन्हें पिछली पंक्ति में बैठना पड़ा, जहां अपमान किया गया। नगराध्यक्ष होने पर किसी भी सभा कार्यक्रम में नगराध्यक्ष को सम्मान पूर्वक पहली पंक्ति में बैठने के लिए जगह दी जाती है, पर यहाँ पर नगराध्यक्ष को ही अपमानित कर पीछे बिठाया गया, जो शहर के लिए दुर्भाग्य की बात है। प्रोटोकॉल का पालन किया गया होता तो आज नगराध्यक्ष को अपमानित नहीं होना पड़ता। इस घटना की जाँच होना जरूरी है। INBCN NEWS के लिए पारशिवनी से रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।